किसान साथियों नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब। किसान साथियों आप अच्छे होंगे, ठीक होंगे, भगवान से कामना करते हैं, दुआ करते हैं। आप जहाँ भी रहें स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, परम पिता परमेश्वर से हमारी यही कामना है, दुआ है। किसान साथियों, हम किसी न किसी विषय को लेकर आप लोगों के बीच में हमेशा हाजिर होते हैं। आज ये वीडियो भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी था, क्योंकि पशुओं का चारा जो मोस्टली किसान जो फार्मिंग करते हैं उनमें से ये कहें कि सत्तर परसेंट लोग जो हैं, किसान साथी जो है हमारे पशु पालते हैं, तो उनको पशुओं के लिए हरा चारा ऐसा हो जो उनको यानी हर बारह महीने मिलता रहे, ये नहीं कि सीजनेबल वो लगाएं और फिर दोबारा उसको लगाना पड़े। ये आज हम बात कर रहे हैं सुपर नेपियर घास की। किसान साथियों, ये मैंने आज से दो साल पहले जो हमारे खांडा खेड़ी में एक प्रोग्राम था, वहाँ से मैं दो स्टिक लेके आया था और इस दो स्टिक से मैंने ये पौध यहाँ पर घर में ही तैयार किया। इसकी जो आप सामने देख रहे हैं, इसकी सोलह बार कटाई हो चुकी है अभी तक, सोलह बार हम काट चुके हैं दो साल में। और इससे एक बार हमने स्टिक को लेके, स्टिक से हमने इसकी पौध तैयार की है, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। किसान साथियों, बार बार वीडियो जैसे ही मैं बनाता था तो आप लोग मेरे से पूछते थे कि जी आपके पीछे जो है वो क्या है। तो आज मैं आप सभी किसान साथियों को दिखाना चाहूँगा, ये सुपर नेपियर है। सुपर नेपियर है जो पशुओं के हरे चारे के रूप में उपयोग होता है। किसान साथियों, इसकी जो हाइट आप देख रहे हैं ये पंद्रह फुट से अबो हाइट है और ये ओनली टू ओनली यहाँ पर मैंने इसकी जो नर्सरी जिसे हम बोलते हैं वो नर्सरी मैंने तैयार की है, केवल टू केवल नर्सरी तैयार की है, जो नर्सरी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। और ये आधा एकड़ के लिए नर्सरी मैंने तैयार की है अब की बार। इसको मैं आधा एकड़ में लगाऊंगा, लेकिन अगर हम बात करें तो ये आधा एकड़ से ज़्यादा ही क्षेत्र में लगेगा किसान साथियों। और इस नर्सरी को तैयार करने के लिए मुख्य रूप से हमने Waste decomposer और Waste decomposer से बने जो भी उत्पाद हैं, जैसे पत्थर का जूस है, या हम कहें बकरी मैन्योर है, या हम कहें चावल का ह्यूमिक एसिड है, या हम कहें पीयूष अमृत है, उसके अलावा किसी चीज़ का भी इसमें उपयोग नहीं किया गया किसान साथियों। अब मैं इसकी जड़ के बिल्कुल नज़दीक आपकी जा, जाके दिखाऊंगा कि आपको बिलीव नहीं करेंगे, इतना ज़बरदस्त फुटाव, ना कोई रासायनिक, ना कोई दवा, ना कोई अन्य किसी तरह का कोई पेस्टिसाइड। देखिए किसान साथियों, कितने कल्ले नीचे दोबारा भी न्यू फुटो फुटाव भी आप देख पा रहे हैं, बहुत शानदार फुटाव हो रहा है देखिए। और ये ये पौध जो है ये बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी है। और इसको कैसे लगाना है, कैसे इसको हम लगाएं, किन किन चीज़ों का इसमें हम ध्यान रखें, उस चीज़ों पर भी मैं आपका प्रकाश डालने की कोशिश करूंगा। और ये काफ़ी दिन से मेरे दिमाग में था कि ये वीडियो मैं आप लोगों के बीच में एक ज़रूर शेयर करूं, ताकि आपको इस तरह की जो है एक सुपर नेपियर घास जिसे हम बोलते हैं, ये एक बार लगाने के बाद चौदह से पंद्रह साल शायद हमें लगाना नहीं पड़ता, इतना बताते हैं जो नर्सरी तैयार करते हैं। लेकिन दो साल से तो इसके रिज़ल्ट बहुत शानदार हैं। और आगे मैंने इसकी पौध भी कुछ ली है, जो कैसे लगानी है उस विषय पर भी मैं आप लोगों के बीच में प्रकाश डालूंगा।
मैंने कुछ यहाँ पर जैसे जगह स्पेस रह गया था, ये किसान साथियों आप देख रहे हैं नीचे ये स्पेस रह गया था, मैंने यहाँ पर भी एक स्टिक लगाया था, ओनली वन स्टिक। ये देखिए इसमें Waste decomposer और Waste decomposer से जो सह उत्पाद हैं उन्हीं का हमने उपयोग किया है। इनमें भी मैं सब में स्टिक लगा चुका हूँ। ये देखिए यहाँ भी न्यू लगा था, जो आपको दिखाई दे रहा है, ये न्यू लगाया था यहाँ पर। और ये आज जो अब मैंने वैसे जो टाइम के अनुसार भाई धीरे धीरे हम इसको आगे बढ़ाना है, तो मैंने इस तरह से इसको बनाने का तैयार किया है, क्योंकि काफ़ी लोग जैसे फुहारा सिंचाई करते हैं या फल इरिगेशन करते हैं, तो ड्रिप इरिगेशन या फल इरिगेशन जो करते हैं उन किसान साथियों के लिए एक बेहतरीन रामबाण है। और क्योंकि उसमें जो इसका अंकुरण होगा बहुत शानदार होगा, ज़बरदस्त होगा। अब किसान साथियों इस स्टिक को हमने इस तरह से काटा है, जो आप देख रहे हैं, ये देखिए। अब जब भी आप स्टिक जो हैं, जब भी आप इसकी कटाई करें तो इस प्रकार से कटाई करें। देखिए दो गांठ इसकी में होनी चाहिए, एक और दो। अगर खुद की नर्सरी है तो तीन भी आप ले सकते हैं, जैसे मैंने काफ़ी में तीन भी लिया हुआ है, ये आप देख पा रहे हैं, ये देख रहे हैं। तो इस तरह से हमने इनको स्टिक के रूप में काटा और अब इनकी जो है वो हम यहाँ पर बुआई करेंगे Waste decomposer के ट्रीट करके। और वो बुआई कैसे करनी है उस विषय पर भी मैं आपको प्रकाश डालूंगा। ये जो हमारे पास है ये Waste decomposer है। Waste decomposer का ये पंद्रह दिन पुराना घोल है, जिसमें हम इससे Waste decomposer से इसको ट्रीट करके कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। बेटे डालो इसमें। अब देखिए सारी स्टिक जो है वो मेरा लड़का जो है वो डाल रहा है इसमें। इस तरह से Waste decomposer में डालना है। ये देखिए किसान साथियों, वीडियो को हम ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे। इस तरह से इस स्टिक को Waste decomposer के घोल में आप डाल डालना है और डालने के 10 मिनट या 5 मिनट के बाद इसको आपको निकाल लेना है। अगर डुबो के सीधा भी आप बुआई करना चाहें तो करवा सकते हैं। और सेम इसी तरह आप गन्ने की जो बीज उपचारित करते हैं काफ़ी किसान साथी, गन्ने का बीज उपचारित भी किसान साथियों इस विधि से आप कर सकते हैं। और उसमें आप देख पाएंगे अंकुरण जो होगा बहुत शानदार होगा, बहुत ज़बरदस्त होगा। तो काफ़ी किसान साथियों के जो क्वेश्चन थे, फिर भी अगर कोई रह जाता है हमारे से कोई भूल चूक में अगर कोई बात ऐसी जो बतानी हम भूल गए हों, तो वो आप व्हाट्सएप मैसेज या फ़ोन उसके वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाके आप इसका जो भी आपका क्वेश्चन है वो आप पता कर सकते हैं। और वैसे किसान साथियों, हम दोबारा आप लोगों के बीच में हाजिर होंगे। एक हमारा महत्वपूर्ण जो पार्ट का वीडियो हमने ऑलरेडी डाला हुआ है, जो उसको आज से दो दिन पहले हमने अपलोड किया था, जिसका हमने नाम रखा था, जो आपको बताया गया था, आप लोगों के बीच में शेयर भी किया गया था। और जब वो वीडियो अपलोड किया गया तो उसके बारे में आपको बताया भी गया था कि हमने जो तैयार किया है एलोवेरा प्लस सहजन प्लस गुड़ और प्लस Waste decomposer से एक ऐसा घोल जो कि हमारे कीटनाशक के रूप में भी काम करेगा और एक मुख्य तत्वों के रूप में भी काम करेगा, वो घोल कैसे हमें तैयार करना है उस विषय पर हमने बातचीत की थी। और किसी भी किसान साथी को अगर वो वीडियो नहीं देखा तो उसका लिंक भी मैं इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, उससे आप देख पाएंगे। देखिए किसान साथियों, इस तरह से बीज ट्रीट हो गया है। अब इसकी जो बुआई की बा-, बात करते हैं, हम बुआई कैसे करना, ओनली इसी पर हम बात करेंगे। तो देखिए ये स्टिक ऐसे आपने लिया और इस स्टिक को ऐसे रखा। देखिए किसान साथियों, ये देखिए, इसमें स्पेस ज़्यादा डालना चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे एक रो निकाल के डालो बेटा इसमें, देखिए, क्योंकि ये जब फैलेगा तो बहुत, अ, उसमें फैलेगा। बेटा मिट्टी डाल दो इस पर, अब ऐसे मिट्टी इस पर डालना है, ये देखिए डाल दो बेटा। इस तरह से किसान साथियों इसमें मिट्टी डाल देना और उसके बाद इसमें आप जो भी जिस माध्यम से भी आप पानी लगाते हैं, पानी इसमें चला देना है। और आप एक विशेष रूप से इस बात का ध्यान रखें कि उसमें नमी बराबर होना चाहिए जब तक ये पूर्ण रूप से अंकुरित ना हो जाए। तो इसी के साथ किसान साथियों मैं आपसे विदा लेता हूँ। आगे हम जो एलोवेरा और सहजन का जो हमारा अगले जो पार्ट बनेंगे उस विषय पर किसान साथियों बात करेंगे। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, राम राम।